Welcome students in my YouTube channel. तो बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा दसवीं। कक्षा दसवीं की हिंदी पाठ्य पुस्तक क्षितिज क्षितिज भाग अ का सूरदास के पद, ये एक पहला चैप्टर है। तो बच्चों, आप हम जो वीडियो बना रहे हैं आपके लिए, इस वीडियो में केवल सूरदास जी का परिचय रहेगा, लेकिन दूसरी वीडियो में आपको सूरदास जी के पदों की जित जो भी व्याख्या है वो रहेगी, प्रश्नोत्तर रहेंगे। हर चैप्टर क्षितिज और कृति का आप इस यूट्यूब चैनल पर हिंदी और संस्कृत का कंटेंट देख सकते हैं। ठीक है, तो आज सबसे पहले हमारी वीडियो हिंदी की है ये, तो वो है सूरदास जी के पद। तो बच्चों, सबसे पहले हम करेंगे पाँच और सात मिनट के अंदर अपना सूरदास जी के पद, सूरदास जी का परिचय। तो welcome. तो जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हिंदी और संस्कृत का कंटेंट आपको पूरा इस वीडियो, इस चैनल पर आपको मिल जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं सूरदास जी, ठीक, हिंदी। तो सूरदास जी का परिचय, जीवन परिचय। तो सूरदास जी का जन्म कब हुआ था बच्चों? तो सबसे पहला प्रश्न तो ये भी हो जाएगा हमारा कि सूरदास जी का जन्म हुआ है चौदह सौ अठहत्तर में हुआ था। इनका जन्म मथुरा के रुनकता रेणुका जगह पर हुआ था, ठीक। और इनका जन्म दिल्ली के पास सीही माना जाता है। वे मथुरा और वृंदावन के बीच एक गौ घाट पर रहते थे। मथुरा और वृंदावन के बीच में एक गौ घाट पड़ता है, ठीक है। वहाँ पर क्या होता था, गौएं ज़्यादा रहती थी, ठीक, गौशाला जिसे हम कह सकते हैं। तो गौ घाट पर वहाँ पर उनका जन्म हुआ था। इनकी मृत्यु की डेट है पंद्रह सौ तिरासी, परसौली में हुआ है। उनके तीन ग्रंथ थे, सूरदास जी के तीन ग्रंथ थे। नंबर एक सूरसागर, साहित्य लहरी, सूर सारावली, जिसमें सबसे लोकप्रिय सूरसागर ही हुआ है। सूरदास वात्सल्य और श्रृंगार के श्रेष्ठ कवि माने जाते हैं। सूरदास जी को वात्सल्य और श्रृंगार का कवि माना जाता है। उनकी कविता ब्रज भाषा में लिखी हुई है। यहाँ सूरसागर के भ्रमर गीत से चार पद लिए गए हैं। तो बच्चों, यहाँ जो लिए गए हैं चार पदों में इस चैप्टर को फिनिश किया गया है। इसमें चार पद हैं। तो पहले पद में क्या होता है, मथुरा जाने के बाद, हाँ, तो जो चार पद लिए हैं उनकी कविता ब्रज भाषा में लिखी हुई है। और यहाँ सूर सागर के भ्रमर गीत से चार पद लिए गए हैं। मथुरा जाने के बाद क्या होता है, इसकी कहानी हम आपको बता रहे हैं थोड़ी सी। मथुरा जाने के बाद जब स्वयं ना लौटकर उद्धव जी के ज़रिए गोपियों के पास श्री कृष्ण ने संदेश भेजा था। अर्थात जब हमारे श्री कृष्ण भगवान जी मथुरा चले गए थे, तब उद्धव के हाथ वो स्वयं नहीं आए थे। उद्धव जी के हाथ में उन्होंने संदेश भेजा और उद्धव निर्गुण ब्रह्म एवं योग का उपदेश देकर गोपियों की भय वेदना को शांत करने का प्रयास किया। ठीक? अब लेकिन गोपियाँ नहीं मानी। उद्धव जी जो संदेश लेके आए थे, गोपियों को जो समझा रहे थे तो गोपियों के उन्होंने, गोपियों ने उनकी एक भी संदेश को नहीं माना और उन्होंने उनकी कोई बात नहीं सुनी। वह ज्ञान मार्ग के बजाय प्रेम मार्ग को पसंद करती थी गोपियाँ। ठीक है, गोपियों को कौन सा मार्ग अच्छा लगता था? वो प्रेम मार्ग को पसंद करती थी और जो उद्धव जी ने जो अपनाया था वो ज्ञान मार्ग अपनाया था। इसीलिए उन्होंने उन्हें उद्धव का संदेश पसंद नहीं आया। तभी एक भौरा यानी भ्रमर, जिसे मधुकर भी कहा जाता है, उड़ता हुआ वहाँ आया। गोपियों ने व्यंग के द्वारा उद्धव से <clears throat> sorry मन की बातें कही। अर्थात अब तभी गोपियों ने भ्रमर के बहाने उद्धव पर व्यंग के बाण छोड़े। इसीलिए उद्धव और गोपियों का संवाद भ्रमर गीत नाम से प्रसिद्ध है। ठीक मतलब जो भी बात गोपियों ने कही, उन्होंने उद्धव के ज़रिए, सॉरी, भ्रमर के ज़रिए उन्होंने व्यंग किए थे। उद्धव को जो बोला, जो भी बोला, उन्होंने भ्रमर गीत के द्वारा बोला था, अर्थात भंवरे ने बोला था। पहले पद में क्या होता है बच्चों? पहले पद में गोपियों की यह शिकायत वाजिब लगती है कि उद्धव स्नेह के धागे से बंधे होते तो विरह की वेदना का अनुभव नहीं कर पाते। ठीक, उद्धव श्री कृष्ण के पास रहने के बावजूद उन्हें प्रेम की पीड़ा का एहसास नहीं होता है। दूसरे पद में गोपियाँ यह स्वीकार करती हैं कि उनकी अभिलाषाएँ मन की मन में रह गई, कृष्ण के लिए उनके मन की गहराई को प्रकट करती हैं। और तीसरे पद में क्या होता है? वे उद्धव की योग साध, साधना कड़वी ककड़ी जैसा बताकर अपने एकता वाले प्रेम विश्वास को प्रकट करता है। चौथे पद में उद्धव को ताना मारती हैं कि उद्धव को ताना मारती हैं, कृष्ण ने अब राजनीति पढ़ ली है, है ना। चौथे पद में क्या बोलती है वो? अब कृष्ण ने राजनीति पढ़ ली है। अंत में गोपियों द्वारा उद्धव को प्रजा के हित याद दिलाया जाना सूरदास की लोक धार्मिकता को दर्शाता है। तो बच्चों, ये हमारा हो गया अपन सूरदास जी का जीवन परिचय। अब सूरदास जी के चारों पदों की व्याख्या आपको मिलेगी अगली वीडियो में।
ठीक, बहुत ही कम समय में इस वीडियो को ख़त्म किया गया है। आप इसको बहुत ही सुंदर सुंदर राइटिंग में अपनी बुक कॉपी में लिखेंगे और आप उसको अच्छे से याद करेंगे। अब हम अगली वीडियो में आपको मिलेगा इनके प्रश्न उत्तर इस पाठ के और इन चारों पदों की विस्तार से व्याख्या। नमस्कार, धन्यवाद। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। हिंदी और संस्कृत का पूरा कंटेंट आपको यहाँ मिलेगा। कमेंट बॉक्स में आप हमको बता भी सकते हैं जो भी आपको वीडियो बनवानी है। नमस्कार, धन्यवाद। ये thank you.